नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम अगले महीने से जो आपके रेलवे ग्रुप D का एग्जाम शुरू होने वाला है उसके लिए जीएस, GK और करंट अफेयर्स के एक और प्रैक्टिस सेट को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। और मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हैं तो नीचे कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि इन 45 में से आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। इसकी जो PDF फाइल है वह आपको जल्द ही टेलीग्राम और KV GuruJi dot in दोनों पर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि गलत कथन की पहचान करें और आपसे कहा जा रहा है कि ओम के नियम के अनुसार इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो ओम का नियम बहुत ही सिंपल सा है, V equal to I R होता है और अगर आप लोग इसे ध्यान से देखेंगे तो V equal to I R ये बिल्कुल सही है। V को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं I से तो ये बराबर R यानी कि स्थिरांक होता है, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखेंगे I upon R equal to स्थिरांक, तो ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। और V proportional to I ये भी हमारा बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो ऑप्शन A, B और D ये तीनों हमारे सही होंगे, यानी कि C वाला यहाँ पर गलत होगा। तो इस प्रश्न के लिए C ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित पदार्थों को कणों के बीच आकर्षण बल के आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो ये आपके ग्रुप D में पूछा गया प्रश्न है। देखिए, जब हम लोग आकर्षण बल की बात करते हैं तो आपको ये बहुत ही अच्छे से पता होगा कि जो आकर्षण बल है वो आपके सॉलिड में सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे कण हैं वो क्लोजली बाउंड होते हैं। उसके बाद में ये आपको देखने को मिलेगा लिक्विड में, और सबसे कम ये जो आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो देखने को मिलता है गैस में। तो अब आप लोग ऑप्शन को देखिए, देखिए नाइट्रोजन हमारा गैस है तो इसमें सबसे कम होगा, उसके बाद में आपके पानी में होगा क्योंकि यह एक लिक्विड है, और सबसे ज़्यादा होगा मोम में। तो इस प्रश्न के लिए यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते क्रम में, यानी कि जो सबसे कम है उसे आपको पहले रखना है, उसके बाद में बढ़ते हुए आपको इसे व्यवस्थित करना है। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय पर्यटन सांख्यिकी 2020 के अनुसार किस राज्य ने 2019 में देश में सबसे अधिक घरेलू पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित किया है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे घरेलू पर्यटकों की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा ये विजिट किए थे उत्तर प्रदेश में, और अगर आपसे पूछा जाए कि विदेशी पर्यटक कहाँ पर सबसे ज़्यादा आए थे तो विदेशी आए थे हमारे तमिलनाडु राज्य में। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि 2021 में आयोजित सड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? फिल्म अवार्ड आपको सारे पढ़ के जाने हैं ग्रुप डी के लिए, और ध्यान रखिएगा पिछले साल जो सड़सठवां नेशनल फिल्म अवार्ड दिया गया इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार एक तो हमारे मनोज बाजपेयी को मिला था और दूसरे जो हमारे अभिनेता हैं उनका नाम है धनुष। तो ध्यान रखिएगा मनोज बाजपेयी और धनुष को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला था। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब कई सारे और प्रश्न यहाँ से पूछे जा सकते हैं, आपको ये ध्यान रखना है कि बेस्ट अभिनेता का जो पुरस्कार है वो मनोज बाजपेयी और धनुष को दिया गया। बेस्ट अभिनेत्री का जो पुरस्कार है वो कंगना रन आउट को दिया गया। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का जो पुरस्कार है ये विजय सेतुपति को मिला था। वहीं पर बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस की बात करें तो ये मिला था पल्लवी जोशी को। तो ये सारे पुरस्कार आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2020 में महाराष्ट्र की निम्नलिखित झीलों में से किसे रामसर साइट की सूची में शामिल किया गया है? अब आपको ये ध्यान रखना है कि अगर हम लोग करंट की बात करें तो महाराष्ट्र के दो आपकी ऐसी झीलें हैं जिनको रामसर साइट का दर्जा मिला हुआ है। उनमें से एक हमारा नंदूर मदमेश्वर है जिसको 2019 में दर्जा मिला था, और दूसरी जो हमारी लेक है उसका नाम है लोनार। तो लोनार लेक वैसे भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आपको ध्यान रखना है कि 2020 में ये दूसरी रामसर साइट बनी थी महाराष्ट्र की। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ओपन मार्केट ऑपरेशंस आरबीआई के द्वारा किसकी खरीद और बिक्री के संदर्भ में संदर्भित किया जाता है? तो जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन की, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आरबीआई के द्वारा जो मनी सप्लाई है इसको कम करने के लिए या फिर इसको बढ़ाने के लिए ओपन मार्केट ऑपरेशन को संचालित किया जाता है, और इसके अंतर्गत जो हमारी आरबीआई है वो आपके गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ की खरीद और बिक्री करती है। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शेर शाह के द्वारा शुरू किए गए चांदी के सिक्कों को डैश डैश के रूप में मुगलों ने भी जारी रखा था। तो शेर शाह सूरी के द्वारा जो चांदी के सिक्के चलाए गए थे ये इसी का नाम था रुपया, और वर्तमान में जो हमारे यहाँ पे करेंसी का नाम है वो हमने इसी रुपए से लिया हुआ है। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि शेर शाह सूरी जो है इसने 1540 से लेकर के 45 तक आपके दिल्ली में शासन किया था। नीचे कमेंट में ये बताइएगा कि शेर शाह सूरी के बचपन का नाम क्या था।
अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 की स्थिति के अनुसार सर्वाधिक टेस्ट मैचों में कप्तानी का भारतीय रिकॉर्ड किस खिलाड़ी के नाम पर है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच में कप्तानी की बात करते हैं तो ये रिकॉर्ड है विराट कोहली के पास। इन्होंने भारत के लिए टोटल पैंसठ टेस्ट मैचों में कप्तानी की है। दूसरे नंबर पर आते हैं हमारे कैप्टन कूल यानी कि महेंद्र सिंह धोनी, और इनका स्थान है इसमें दूसरा, जिन्होंने आपके 60 टेस्ट मैचों में कप्तानी की है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में खेलो इंडिया युवा गेम्स 2023 की जो मेजबानी है ये किस राज्य को सौंपा गया है? तो ध्यान रखिएगा 2023 में जो हमारा पांचवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स होगा इसका आयोजन किया जाएगा आपके मध्य प्रदेश राज्य में। कहां पर होगा? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इसका आयोजन होगा। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, 2021 की बात करते हैं, 2022 की, तो इस साल हमारे खेलो इंडिया का चौथा संस्करण आयोजित किया गया है हरियाणा के पंचकुला में। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस टूर्नामेंट में जो सबसे ज़्यादा मेडल है वो भी हरियाणा की टीम ने ही जीता है, तो सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आनुवांशिक जानकारी अणुओं की लंबी श्रृंखलाओं के द्वारा स्थानांतरित की जाती है, तो आपको ये बताना है कि इन अणुओं को हम लोग कहते क्या हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो भी हमारी आनुवांशिक जानकारी अणुओं के द्वारा स्थानांतरित की जाती है इन्हीं को हम लोग न्यूक्लियोटाइड्स के नाम से जानते हैं। किस नाम से? न्यूक्लियोटाइड्स के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। जब हम लोग बात करते हैं न्यूक्लियोटाइड्स की, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये हमारे ऐसे अणु होते हैं जो कि मुख्य रूप से न्यूक्लियोसाइड और फास्फेट ग्रुप से मिलकर के बने होते हैं, और न्यूक्लियोटाइड ही हमारे वह बेसिक यूनिट हैं जो कि आपके डीएनए और आरएनए के स्ट्रक्चर को बनाते हैं। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो हमारे डीएनए और आरएनए का बेसिक यूनिट होता है वो किसका होता है, तो ये होता है न्यूक्लियोटाइड्स का। अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष में जो हमारे अंतरिक्ष यात्री हैं ये एक दूसरे से रेडियो लिंक के द्वारा संप्रेषण करते हैं क्योंकि डैश डैश। अब आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारी साउंड वेव होती हैं उनको ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होती है, और जब हम लोग स्पेस की बात करते हैं तो आप सभी को ये अच्छे से पता होगा कि स्पेस हमारा वैक्यूम होता है, यहाँ पर कोई मीडियम नहीं होती है। तो इसीलिए जो आपके अंतरिक्ष के यात्री होते हैं वो एक दूसरे से रेडियो लिंक के द्वारा संप्रेषण करते हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि जो हमारी ध्वनि तरंगें होती हैं ये अंतरिक्ष में यात्रा नहीं कर सकती हैं। क्लियर हुआ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि डैश डैश ऊतक जो है वो त्वचा के नीचे नीचे वृक्क के चारों ओर और आंतरिक अंगों में पाए जाते हैं। तो ये प्रश्न भी ग्रुप डी में दो तीन बार पिछली बार पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। इसे हम लोग कहते हैं एडिपोज टिश्यूज। क्या नाम है? एडिपोज, या फिर इसे हम लोग वसामय ऊतक कहते हैं। और ये जो हमारा ऊतक है ये आपके वृक्क के चारों तरफ आंतरिक जो हमारे अंग होते हैं उनके बीच में पाया जाता है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में निम्न में से किसने सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायक का पुरस्कार जीता था? ये प्रश्न भी मैंने ग्रुप डी से लिया है, बस मैंने थोड़ा सा इसमें चेंज किया हुआ है, 2021 का डेटा लिया है। तो ध्यान रखिएगा, जो सर्वश्रेष्ठ महिला गायक का पुरस्कार है ये मिला था सावनी रविंद्र को। किसे मिला था? सावनी रविंद्र इनका नाम है, जिनको ये पुरस्कार दिया गया था बार्डो छम के लिए। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब आपको ये ध्यान रखना है कि बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का जो पुरस्कार है वो मिला था बी फ्रैक को केसरी गाने के लिए, केसरी मूवी के लिए, और इनको मिला था बार्डो के लिए। तो दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न है कि 2020 में कृषि मंत्रालय के द्वारा भारत का जो पहला केंद्र शासित प्रदेश है जिसे 100% जैविक घोषित किया गया, निम्न में से कौन सा है? तो आपको ये पता होना चाहिए कि 2016 में हमारे देश और दुनिया का ऐसा पहला राज्य जो कि पूरी तरीके से जैविक खेती करने लगा था वो सिक्किम बना था। और 2020 की बात करें तो हमारे यहाँ का जो लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश है ये भी 100% जैविक खेती करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन धातुओं को चाकू से काटा जा सकता है? ये प्रश्न भी आपको ग्रुप डी में खूब बार देखने को मिलेगा, ध्यान रखिएगा। ये हमारे अल्कली मेटल होते हैं जो आपके पहले ग्रुप में पाए जाने वाले एलिमेंट हैं, और ये हैं लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। और यही सारे वो हमारे एलिमेंट हैं जिनको हम लोग मिट्टी के तेल में रखते हैं, यानी कि केरोसिन ऑयल में रखते हैं। और ये इतने मुलायम होते हैं कि आसानी से आप इन्हें चाकुओं से काट सकते हैं। तो सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड उभयधर्मी है? तो ध्यान रखिएगा, जब हम लोग एम्फोटेरिक ऑक्साइड की बात करते हैं तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड हमारा एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है। इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब आपके मन में सवाल ये आएगा कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड का मतलब है क्या? देखिए, सिंपल शब्दों में ये समझिए कि जो हमारे उभयधर्मी ऑक्साइड होते हैं ये आपके मेटल के ऑक्साइड हैं। किसके? मेटल के ऑक्साइड हैं। इनकी खास बात ये होती है कि ये ऑक्साइड जब आपके किसी बेस के साथ में रिएक्ट करेंगे तो ये ऐसे बिहेव करेंगे जैसे ये एसिड हों।
और ये ऑक्साइड जब आपके एसिड के साथ में रिएक्शन करेंगे तो ये ऐसे बिहेव करते हैं कि जैसे ये आपके बेस हों। तो बस आपको सिंपल शब्दों में ये ध्यान रखना है कि मेटल ऑक्साइड हमारे ऐसे ऑक्साइड हैं जो कि एसिड और बेस दोनों की प्रॉपर्टी रखते हैं और जब ये दूसरे से रिएक्शन करते हैं तो साल्ट और वाटर का निर्माण करते हैं। तो जिंक के ऑक्साइड, टिन का ऑक्साइड हो गया, लेड का हुआ, एल्यूमिनियम का हुआ, बेरिलियम का हुआ, ये सारे हमारे एम्फोटेरिक ऑक्साइड होते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधा जंगली पत्ता गोभी से उत्पन्न नहीं होता है? तो ये तो आसान सा प्रश्न है, ध्यान रखिएगा जब हम लोग मूली की बात करते हैं तो ये आपके गोभी की प्रजाति नहीं है। बाकी ब्रोकली हो गया, गांठ गोभी हो गया, करम साग हो गया, ये सारे हमारे गोभी की ही प्रजातियां हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं हेड कैबेज हो गया, वाइल्ड कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, ब्रोकली है, कोहिरौबी है, तो ये सारे हमारे किसके होते हैं? ये सारे आपके हैं गोभी की प्रजातियां। अगला प्रश्न है कि डैश डैश में मांसपेशियों के लयबद्ध संकुचन के परिणाम स्वरूप बच्चा पैदा होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जब महिलाओं के गर्भ में बच्चे के नौ माह पूरे होते हैं तो उसके बाद में बच्चे का जन्म होता है। और आपको ये पता होना चाहिए कि बच्चे का जब जन्म होता है तो बेबी को पुश करने वाली जो हमारी मसल होती हैं वह मसल आपको मिलेंगी गर्भाशय में, यानी कि गर्भाशय की जो मांसपेशियां होती हैं इसी में आपके संकुचन होता है, यानी कि ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और इसी के बाद में बच्चे का होता है जन्म। तो ये भी ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। इसके लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जीवन की उत्पत्ति के समय निम्न में से कौन सी गैस है जो कि वायुमंडल में उपस्थित नहीं थी? आपको ध्यान रखना है कि जब हमारे पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत हुई थी तो सबसे पहले आपके पानी में रहने वाले जीव विकसित हुए थे और उस समय तक हमारा जो वायुमंडल है उसमें ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं था। तो कार्बन मोनोऑक्साइड, मीथेन हो गया, अमोनिया हो गया, ये सारी जो गैसेज हैं वो आपके इन्वायरमेंट में मौजूद थी, लेकिन उस समय ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं थी, तो इसलिए यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस तत्व में तीन कक्ष होते हैं जो पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनों से भरे होते हैं? अब देखिए, अगर आपसे ये कहा जा रहा है कि कोई एलिमेंट है जिसके सारे जो कक्ष हैं वो भरे हुए हैं, तो इसका सिंपल सा मतलब हुआ कि वो हमारी इनर्ट गैस ही होगी, क्योंकि इनर्ट गैस में ही जितने भी आपके सेल होते हैं वो सारे भरे होते हैं। और आपसे ये कहा जा रहा है कि तीन सेल हैं, तो जाहिर सी बात है तीन सेल वाला हमारा ऑर्गन होता है जिसका एटॉमिक नंबर 18 होता है, और इसका जब हम लोग विन्यास करेंगे तो two comma eight comma eight होता है, यानी कि पहले सेल में दो, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ, यानी कि तीनों इसके भरे हुए हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि वस्तु को जब डैश डैश पे रखा जाता है तो अवतल दर्पण एक आभासी, सीधा और अभिवर्धित छवि को बनाता है। अब ऐसे प्रश्न आपके लिए थोड़े से टफ होंगे अगर आपको अच्छे से इनका रे डायग्राम नहीं पता है। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि बात की जा रही है यहाँ पर अवतल दर्पण की, तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन यानी कि एफ और पी के बीच में आपका जब वस्तु रखा जाएगा तो इसका इमेज जो है वो आभासी, सीधा और अभिवर्धित बनेगा। आइए मैं थोड़ा सा आपको इसे दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा एक मिरर है जिसे हम लोग कॉन्केव मिरर कहते हैं। तो आपसे कहा जा रहा है कि जो हमारी इमेज है वो आपकी आभासी होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए और अभिवर्धित का मतलब है कि ये वस्तु से बड़ी होनी चाहिए। तो देख सकते हैं ये जो आपकी इमेज है वो सीधी है, ये इमेज आपकी वस्तु से बड़ी है और ये आपकी आभासी इमेज है। इसका सिंपल सा मतलब हुआ कि जो हमारी वस्तु है उसको हम लोग फोकस और जो हमारा पोल है इसके बीच में कहीं पर रखेंगे और इसके बाद में जो हमारी इमेज बनेगी वो इमेज आपकी सीधी होगी, वस्तु से बड़ी होगी और ये आपकी होगी इमेजिनरी इमेज। तो ध्यान रखिएगा सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे जून 2021 में भारत के कार्यवाहक मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था? तो ध्यान रखिएगा चीफ विजिलेंस कमिश्नर की बात हो रही है। सीबीसी के बारे में आपने पहले भी पढ़ा होगा कि के संथानम कमेटी के रिकमेंडेशन से इसको स्थापित किया गया था और इसके जो हमारे वर्तमान हेड हैं नाम है सुरेश एन पटेल। क्या नाम है? सुरेश एन पटेल इनका नाम है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सीमा सड़क संगठन ने चार धाम परियोजना को बढ़ावा देने के लिए 440 मीटर लंबी सुरंग का निर्माण किया है? तो ये जो 440 मीटर लंबी सुरंग है इसका निर्माण किया गया है उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण में उत्प्रेरक के रूप में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा वनस्पति तेल से हम लोग वनस्पति घी बनाते हैं और इसमें जो आपका कैटलिस्ट है यानी कि जो रिएक्शन को बढ़ाता है उसके तौर पर हम निकल का यूज करते हैं। किसका? Nickel as a catalyst use होता है। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये हमारा वेजिटेबल ऑयल है जो कि अनसैचुरेटेड फैट है। ये आपके हाइड्रोजन से अपक्रिया करता है। इसे हम लोग गर्म करते हैं और कैटलिस्ट के रूप में निकल का यूज करते हैं और उसके बाद में हमको सैचुरेटेड फैट यहाँ से प्राप्त होता है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि यदि कोई वस्तु पानी में डूब जाती है तो इसका मतलब है कि आपको गलत कथन यहाँ पर बताना है, तो आपके लिए सही उत्तर क्या होगा?
अब देखिए, इस प्रश्न में आपको गलत स्टेटमेंट चुनना है और गलत स्टेटमेंट चुनने के लिए आपको यहाँ पर जो सही स्टेटमेंट है उनके बारे में पता होना चाहिए। देखिए, मान लेते हैं कि ये हमारा कोई बीकर है या मतलब कोई भी हमारा बर्तन है जिसमें आपने पानी को भरा हुआ है। अब आप इमेजिन करिए कि अगर आप यहाँ पर एक लोहे का कोई भी वस्तु ला करके रखते हैं तो जाहिर सी बात है ये लोहे की जो वस्तु है वो पानी में डूब जाएगी। इसका सिंपल सा मतलब है कि लोहे की जो हमारी डेंसिटी है वो आपके पानी के डेंसिटी से ज़्यादा होती है। तो पहले स्टेटमेंट में यही कहा जा रहा है कि वस्तु का जो घनत्व है वो पानी के घनत्व से अधिक है, तो बिल्कुल सही हो गया, तो ये तो हमारा सही स्टेटमेंट है। दूसरे स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि वस्तु पर पानी का जो ऊपरी प्रणोद है वो वस्तु के भार से कम है। अब इस स्टेटमेंट को थोड़ा सा समझिए। देखिए, जब भी हमारे किसी भी बर्तन में पानी वगैरह भरा हुआ है और इसके ऊपर आप कोई भी ऑब्जेक्ट ला करके रखते हैं तो जो हमारा पानी होता है इसके द्वारा भी एक फोर्स लगाया जाता है उस पार्टिकुलर बल के, उस पार्टिकुलर वस्तु के ऊपर। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि वस्तु पर पानी का जो ऊपरी प्रणोद है वो वस्तु के भार से कम है, बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर नीचे वाला फोर्स आपके इसके भार से अधिक होगा तो ये आपको पानी में डूबने नहीं देगा। लेकिन अगर ये वस्तु पानी में डूब रही है, इसका सिंपल सा मतलब है कि जो नीचे से फोर्स लग रहा है वो आपके वस्तु के भार से कम है, तो ये भी सही स्टेटमेंट हो जाएगा। फिर तीसरे में कहा जा रहा है कि वस्तु पर पानी का जो ऊपरी प्रणोद है वो वस्तु के भार से अधिक है। क्या कहा जा रहा है कि पानी, वस्तु पर जो पानी का ऊपरी प्रणोद है वो वस्तु के भार से अधिक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे के कंट्राडिक्ट करते हैं, यानी कि सी वाला हमारा गलत होगा। और डी में क्या कहा जा रहा है, तो डी में कहा जा रहा है कि पानी का जो घनत्व है वो वस्तु के घनत्व से कम है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ए और डी दोनों एक ही हैं, यानी कि वस्तु का घनत्व पानी के घनत्व से अधिक है, चाहे आप ये कहिए या फिर आप ये कहिए कि पानी का जो घनत्व है वो वस्तु के घनत्व से कम है, तो ये दोनों एक ही स्टेटमेंट है, यानी कि सिंपली यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, जो कि आपके इस संबंध में गलत कथन है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक है जो कि मुख्य रूप से मृत कोशिकाओं से बना है? तो ये आपको ध्यान रखना है, ऐसे प्रश्न बहुत आते हैं ग्रुप डी में। और अगर हम लोग नीचे सारे ऑप्शन को देखेंगे तो इस ऊतक का नाम है जाइलम। क्या है? जाइलम इसका नाम है। आपने ऊतक में जाइलम और फ्लोएम के बारे में पढ़ा होगा। जाइलम जो कि आपके जल के संचरण के लिए उत्तरदायी होता है, ये मुख्य रूप से मृत कोशिकाओं से ही बना होता है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की बात करते हैं, ये आपको मिलेगा रायपुर में। छत्तीसगढ़ की जो राजधानी रायपुर है वहीं पर आपको ये हवाई अड्डा देखने को मिलेगा। पहले इसी को हम लोग माना एयरपोर्ट के नाम से भी जानते थे। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको आयरन चांसलर कहा जाता था? तो ये आपके ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। ध्यान रखिएगा, जब हम लोग आयरन चांसलर की बात करते हैं तो ये कहा जाता है ऑटो वान बिस्मार्क को। किसे? ऑटो वान बिस्मार्क को आयरन चांसलर कहा जाता था। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि ये जर्मनी का चांसलर था और इसी के द्वारा ये कहा गया था कि जो आपकी महानता होती है वो बिना रक्त और लोहे के नहीं आ सकती है, मतलब कि बिना लड़े आप महान नहीं हो सकते हैं। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पुरः अस्थ ग्रंथि से होने वाला जो स्राव है वो आपके कहाँ पर प्रवेश करता है? तो जब इजैकुलेशन का समय होता है तो इजैकुलेशन के समय में जो आपका फ्लूइड निकलता है, ये फ्लूइड निकलने के बाद में आपके यूरेथ्रा में प्रवेश करता है, यानी कि जो मूत्र मार्ग है उसमें ये प्रवेश करता है और उसके बाद में पेनिस से होते हुए ये बाहर निकल जाता है। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस प्रकार की कोशिका से त्वचा हमारी बनी होती है? तो ध्यान रखिएगा, जब हम लोग अपने स्किन की बात करते हैं तो ये हमारी एपिडर्मल सेल से बनी होती है। किससे? एपिडर्मल सेल से हमारी कोशिकाएं बनी होती हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ऑक्सैलिक एसिड का एक प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो ऑक्सैलिक एसिड की अगर हम बात करते हैं, ये आपको टमाटर में देखने को मिलेगा। किसमें? टमाटर में ये देखने को मिलेगा। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है जहां से आपको ग्रुप डी में हंड्रेड परसेंट प्रश्न मिलेंगे। देखिए, जो आपके चींटी का डंक होता है इसमें हमारा फॉर्मिक एसिड होता है। उसी प्रकार से टामारिंड यानी कि इमली की बात करें तो इसमें आपका टार्ट्रिक एसिड होता है। टमाटर की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कई सारे एसिड हैं, जैसे कि ऑक्सैलिक एसिड हो गया, साइट्रिक एसिड हो गया, मैलिक एसिड है, एस्कॉर्बिक एसिड है, ये सारे आपको टमाटर में मिलेंगे। और अगर हम लोग सौर मिल्क यानी कि खट्टे दूध की बात करते हैं तो इसमें होता है लैक्टिक एसिड। तो ये सारे प्रश्न बहुत बार पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो आपकी नॉन स्टिक फ्राइंग कढ़ाई होती है इसमें आपको जो काले रंग का लेप दिखाई देता है वो किसका लेप होता है? ध्यान रखिएगा, नॉन स्टिक जो कढ़ाई होती है इसका यूज अब काफ़ी ज़्यादा होने लगा है और इसके ऊपर जो लेप है वो आपके टेफ्लॉन का लेप होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब देखिए, टेफ्लॉन की कोटिंग यहाँ पर की क्यों जाती है? क्योंकि जो टेफ्लॉन होता है उसको साफ करना आसान होता है और मुख्य रूप से अगर हम टेफ्लॉन की बात करते हैं तो ये हमारे कार्बन और फ्लोरीन से मिलकर के बना होता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस कुल के पौधे से टापा कपड़ा बनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, टापा कपड़े की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके मोरेसी कुल के पौधे से बनता है। पेपर मालबरी इसका नाम है, ध्यान रखिएगा, जो वृक्ष होता है उसका नाम है पेपर मालबरी और जिस कुल का ये पौधा है उस कुल का नाम है मोरेसी। तो ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री हैं? तो ध्यान रखेंगे, पिछले साल की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारे केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री थे ये आपके थे नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर की बात करें तो ये उस समय आपके कृषि और किसान कल्याण मंत्री भी थे, वर्तमान में भी ये कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं। एस जयशंकर साहब की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये हमारे विदेश मंत्री हैं। राजनाथ सिंह हमारे रक्षा मंत्री हैं और अमित शाह जी आपके गृह और सहकारिता मंत्री हैं। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा कि वर्तमान में जो हमारे केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री हैं वो नरेंद्र सिंह तोमर नहीं हैं। तो वर्तमान में कौन है, यानी कि मैं अगर जुलाई 2022 की बात करूं तो हमारे केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री कौन हैं, उनका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि वेन्नम ज्योति सुरेखा निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो वेन्नम ज्योति सुरेखा की बात करें, ये हमारे तीरंदाजी की खिलाड़ी हैं। किसकी हैं? तीरंदाजी के प्लेयर हैं। तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब तीरंदाजी की बात हुई है तो भारत के कुछ प्रमुख खिलाड़ियों के नाम आपको जरूर ध्यान रखने हैं, जैसे कि दीपिका कुमारी बहुत ही फेमस, अतानु दास हमारे हो गए, तरुण दीप राय हैं, प्रवीण जाधव हैं, अंकिता भाकट हैं, जयंता तालुकदार हैं, बोम्बेला देवी लैसराम हमारी हैं, ज्योति सुरेखा वेन्नम हैं, मुस्कान किरण हैं, रजत चौहान हैं। तो ये सारे हमारे भारत के प्रमुख तीरंदाज हैं। अगला प्रश्न है कि अधातुओं में कौन सी चमकदार होती है? तो अगर हम लोग अधातुओं की बात करते हैं तो इसमें चमकदार होती है आयोडीन। कौन सी? आयोडीन, जो कि हमारे हैलोजन समूह का एक एलिमेंट है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब इसके चमकदार होने के पीछे का कारण क्या है? देखिए, अगर मान लेते हैं यहाँ पर आपकी आयोडीन है, आयोडीन के ऊपर जब आपके प्रकाश की किरण पड़ती है तो आयोडीन की ये प्रॉपर्टी होती है कि इन प्रकाश के किरणों को ये एब्जॉर्ब कर लेती है। तो एब्जॉर्ब करने के बाद में जब ये आपके इन किरणों को बाहर निकालती है, यानी कि जब इनको ये एमिट करती है, तो उस दौरान ये हमको चमकते हुए प्रतीत होती है और इसीलिए अधातुओं में आपकी जो चमकदार है वो आयोडीन है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि डैश डैश जो ऊर्जा है इसमें दो प्रकार की ऊर्जा होती है। तो ये भी आसान सा प्रश्न है। जो हमारी यांत्रिक ऊर्जा यानी कि जो मैकेनिकल एनर्जी है वो दो प्रकार की होती है। एक को हम लोग स्थितिज ऊर्जा कहते हैं यानी कि पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं, और दूसरे को हम लोग काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। तो स्थितिज और गतिज ऊर्जा से भी बहुत प्रश्न आपको मिलेंगे ग्रुप डी में। ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मंदन यानी कि रिटार्डेशन क्या होता है। अब थोड़ा सा समझते हैं त्वरण के बारे में। देखिए, अगर हमारा त्वरण किसी भी चलती हुई वस्तु के ऊपर काम कर रहा है तो इसमें आपकी दो स्थितियां हो सकती हैं। या तो ये त्वरण आपकी स्पी-, स्पीड को बढ़ा रहा होगा, ठीक है, अगर आपका त्वरण पॉजिटिव है तो इसकी स्पीड को बढ़ा रहा होगा, और अगर हमारा जो एक्सेलरेशन है वो निगेटिव है तो इसकी स्पीड को ये घटा रहा होगा। तो रिटार्डेशन और कुछ नहीं है, ये आपका ऋणात्मक त्वरण होता है, यानी कि जो हमारा निगेटिव एक्सेलरेशन है उसी को हम लोग कहते हैं मंदन। नाम से ही आप समझ सकते हैं कि अगर कोई भी वस्तु आपके गति कर रही है और उसकी जो स्पीड है वो कम हो रही है, इसका मतलब धीमी हो रही है यानी कि मंद हो रही है, और इसी को हम लोग कहते हैं नि-, ऋणात्मक त्वरण। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वन इंडियन गर्ल यानी कि एक भारतीय लड़की नाम की जो पुस्तक है इसके लेखक कौन हैं? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है। इसके जो हमारे लेखक हैं मशहूर उपन्यासकार चेतन भगत हैं, अंग्रेजी भाषा के बहुत ही फेमस हैं। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इनकी कई सारी पुस्तकें हैं, एक बार आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि ग्रुप डी में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि वन इंडियन गर्ल है, वन अरेंज मर्डर अभी की इनकी पुस्तक है, गर्ल इन रूम 105 ये भी इन्हीं की पुस्तक है, three mistakes of my life ये भी इन्हीं की पुस्तक है। तो ये सारे पुस्तक आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का डैश डैश ईस्वी में गुजरात तक विस्तार कर लिया था। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो ये गुप्त साम्राज्य है इसका विस्तार गुजरात तक 390 ईस्वी तक हुआ था। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस पुरस्कार को ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है? तो ग्रीन ऑस्कर की बात करें, हमारा जो व्हिटली अवार्ड है इसी को हम लोग ग्रीन ऑस्कर के नाम से जानते हैं। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे देश के जो वाई नुगलू फोम हैं इनको पिछले साल व्हिटली अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो पर्यावरण के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है और इसीलिए इसको हम लोग ग्रीन ऑस्कर कहते हैं। प्रिट्जकर पुरस्कारों के बारे में भी आपको ध्यान रखना है। ये हमारे वास्तुकार जो होते हैं उनको ये पुरस्कार दिया जाता है, यानी कि वास्तुकला के क्षेत्र में ये पुरस्कार मिलता है और इसे वास्तुकला के फील्ड का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। फील्ड मेडल की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके गणित में दिया जाता है और इसे हम लोग गणित के फील्ड का नोबेल पुरस्कार कहते हैं। तो ये सारे पुरस्कार आपको ध्यान रखने हैं। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा व्हिटली अवार्ड करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का जो चौथा अध्याय है वो किससे संबंधित है? ये भी ग्रुप डी का ही प्रश्न है। तो पहले अध्याय में आपको आ, हमारा संघ और राज्य क्षेत्र देखने को मिलेगा, दूसरे में नागरिकता है, तीसरे में आपको मिलेगा मूल अधिकार और चौथे में हमारा डीपीएसपी है, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हमारा शहर है जो कि साबरमती नदी के तट पर बसा हुआ है? तो ध्यान रखिएगा ये जो शहर है नाम इसका है अहमदाबाद। क्या नाम है? अहमदाबाद इस शहर का नाम है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गुरमीत सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो गुरमीत सिंह की अगर हम बात करें तो हमारे देश के ये स्प्रिंट रनर हैं, यानी कि रेस वाक के खिलाड़ी हैं। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब अगर आपसे हमारे देश के अन्य रेस वाक के खिलाड़ियों के बारे में पूछा जाए तो जरूर ध्यान रखिएगा, जैसे कि हमारी पीटी उषा हैं, हिमा दास तो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, उसके बाद में आपकी दूती चंद हो गई, फिर हमारे मिल्खा सिंह हैं, मोहम्मद अनास याहिया हैं, उसके अलावा हमारे जिनसन जॉनसन हैं। तो ये सारे हमारे स्प्रिंट रनर हैं, यानी कि धावक हैं देश के। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा आंध्र प्रदेश का राज्य पशु है, यानी कि स्टेट एनिमल है? तो आंध्र प्रदेश का जो स्टेट एनिमल है इसका नाम है कृष्ण मृग। ये भी आपके ग्रुप डी का ही प्रश्न है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, ब्लैक बक की बात हुई है तो ये ना केवल आपके आंध्र प्रदेश का स्टेट एनिमल है बल्कि ये पंजाब और हरियाणा का भी स्टेट एनिमल है। उसी प्रकार से एक सींग वाले अगर हम गैंडे की बात करते हैं तो ये असम का स्टेट एनिमल है। उसी प्रकार से अगर हम लोग ऑक्स की बात करते हैं तो ये गोवा का है। जैमिनी की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे अरुणाचल प्रदेश, बिहार और नागालैंड का राजकीय पशु है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। फिलहाल के लिए बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो हमारे देश में ऐसे छह प्रधानमंत्री हुए हैं जिनको भारत रत्न पुरस्कार मिल चुका है और मरणोपरांत ये जो पुरस्कार है वो आपके राजीव गांधी जी को मिला था। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। वैसे हमारे भारत के दो प्रधानमंत्री हैं, एक तो आपके शास्त्री जी जिनको उन्नीस सौ छियासठ में मिला था मरणोपरांत, और दूसरे राजीव गांधी जी हैं जिनको उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला था। नेहरू जी ने हमारे खुद ही को दे लिया था, इंदिरा जी ने भी खुद ही को दिया था, मोरारजी देसाई को उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला था और अटल जी को मिला था दो हज़ार पंद्रह में। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन आधातवर्धनीय धातु है? देखिए, जब हम लोग मैलिएबल मेटल की बात करते हैं तो इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि किसी भी धातु से हम कितनी बड़ी सीट बना सकते हैं पीट पीट करके। तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग यहाँ पर सारे ऑप्शन को देखें तो सारे हमारे यहाँ पर मैलिएबल हैं, लेकिन आपसे पूछा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा मैलिएबल कौन सा है। तो ध्यान रखिएगा आपके पीरियोडिक टेबल में जो सबसे ज़्यादा आघात वर्धनीय धातु है इसका नाम है गोल्ड। ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा जो मैलिएबल मेटल है उसका नाम गोल्ड है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि अभी तक वैज्ञानिकों के द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं तय की गई हैं, ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो ध्यान रखिएगा पदार्थ की टोटल पांच अवस्थाएं अभी तक ज्ञात हैं, जिनमें से तीन तो आपको पता ही होगा, सॉलिड, लिक्विड और गैस है। चौथी हमारी जो अवस्था है उसका नाम होता है प्लाज्मा, वो खून वाला प्लाज्मा नहीं है, ये दूसरी प्लाज्मा होता है। और पांचवा हमारा है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। क्या है? बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, ये आपकी पांचवी अवस्था है। तो पांचों के बारे में आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से हमने तीसरे मॉक टेस्ट को भी डिस्कस कर लिया है। अगर आपने यहाँ तक आराम मतलब पूरे वीडियो को अटेम्प्ट किया है तो नीचे कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।